शेयर बजार ने एक बार फिर से इतिहास रश्टे हुए एक नए मायलस्टोन को पार कर लिया है सेंसेक्स पहली बार 85,000 अंकों को पार कर गया जो सोववार को कुछ अंकों से पिछड़ गया वहीं दूसरी ओर निफ्टी अभी 26,000 अंकों पर पहुचने के लिए संघर्ष करता हुआ नजब आ रहा है जब से फेट ने अपने पॉलिसी ब्यास दरों में शूने दशवलव पार शून ये फीसदी की कटोती की है तब से शेयर बसार में तेजी भी देखने को मिल रही है करीब तीन कारवबावी दिनों में सेंसेक्स और निफ्टी दोनों में दो फीसदी से ज्यादा का इजाफ़ा देखा जा चुका है जानकावी के अनुसार आने वाले दिनों में सेंसेक्स और निप्टी में तेजी आ रही है और रहभी सकती है